कि परसंटेज की बात कर रहे था कहां तक वह था परसंटेज एक सो दो हो गया था कि कराना है चल्ट है लिखे भाई एक सो दो नंबर कोश्चन एक सो दो इंदी में बोलते हैं इसको वन जेरो दो परसंटेज का है वही आजा सावास बहुत जल्दी इससे पहले में लास कोश्चन क्या पढ़ा थे कबर बता दो जड़ा बिलकुल आगे सच में तुमने निकाला था या मेरे मैंने करवाय तभी वेट किया था इतने इंटलिजेंट हो गए बहुत प्यारी लड़ी के भी बहुत इंटलिजेंट है ठीक है ऐसा जूर बार बार बोलना पड़ता है में चले लिखे भी आगे कोश्चन एक सो दो नंबर मॉस्ट इंपोर्टेंट कोश्चन स्रीज शुरू होती यहां से for an examination it is required to it is required to get 35% maximum marks to passing 35% maximum marks for passing a student got 80 marks and failed by 60 marks एक विज़ारती 80 अंक लाने के बाद 60 अंकों से fail हो जाता है एक विज़ारती 80 अंक लाने के बाद 60 अंकों से fail हो जाता है यदी परिक्षा में पास होने के लिए 35% अंक क्या हो सकता हो तो परिक्षा में देखता हम निदारी तंक कितने थे चारसो ए टेखता हली ओ कि लिए फृर उन गिज़ारती अंक Sig का लिए पने के लिए Lolane भीडे साूं से परिक्षा में न कलिता तंक क्या है पारिंज अंक के लिए रखव्यमिनेचिया उरा थे अंक लाद कंट और यह पास्थ होने लिए 35% कितने हैं 35% तो अधिकतम अंग कितने थे हैं हो सकता है वह तो कुछ भी सकता है 400 गलत लग रहा है 400 ठीक लग रहा है देखो एक बार इधर से द्धान से सुनना बहुत सारे तरीके लेकिन आपको जूट नहीं है बही पास होना है किसी वैक्ति को उसको कितने नंबर चीप लिक्षा में मैं उसको असी नंबर तो मिलते हैं और कितने नंकों से फैल हो जाता अगर उसको 06 और मिल जाते तो 60 स वह पास होता ना तो अब यहां से चीज समझो जो 35% परसंट है इस की वैल्लनो यह 148 republican की多 मार्श का में और कितने परसंट होते हैं तो बेटा 100% सो अगली एक सो चालीस बटे 35 कुना सो तो कितनी होंगे 400 marks is right answers 400 marks is the right answers किलियर है पक्का चाले आगे बढ़ते हैं उदर चलादा नाले गलत बाड़ी गया तू पीछे से कैमरे के साथ हिलाईयो मत बस सहाँ आप सही देखें तरको बार बार देखने तरह चारा भी सुजा हुआ आज आगे बढ़ते हैं दमदार तरीके से अगला कॉश्चन 1-0-3 ये रहा बोड के उपर दिख गया होगा 1-0-3 मेरे को दिख रहा है लिखा होगा एक कंडिडेट स्कोर दिखो सही में देखर एक कंडिडेट स्कोर 35% 35% और फेल बाइ 40 मार्क्स 40 मार्क्स वाइल अनधर कंडिडेट 90 मार्क्स 60%मार्च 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 55o और बाइल Manut 35 बाइल 25 मार्च 35 ओर मार्क्स holyarak्स 25 a find the maximum marks for the examination find the maximum marks for the examination एक विद्यार्थी किसी प्रिक्षा में 35 पर्तिशत अंक लाता है और 40 अंकों से फेल हो जाता है जबकि दूसरे विद्यार्थी 60 पर्तिशत अंक लाता है 60 पर्तिशत अंक लाता है और पास होने के लिए आउस्टा कंग से 35 अधिक पराप्त करता है पास होने के लिए आउस्टा कंग से 35 अधिक पराप्त करता है परिक्षा में अधिक्ता मंग कितने थे भाई साबाज गलत आउरा बहुत प्यारी लड़ी के वाई ऐसी तो बच्चे चीए में जिनको एक बार करा लो फिर भी गलत करते हैं भाई अब तो दिमाग लगना चीए महरा क्या ना महरा जी क्या ना में राहूल महरा बतावे एक नहीं कोर्शन करने वाद एक कोर्शन करने बाद तो इस टाइप तो बेस्टीक अलट टाइप ओप्शन ये जूट चीए नियों बताएंगे इस गलत है मुन तो करने इंट्रस्ट थोड़ा भारी एंपर पर अलका होता दो मार देता हम फैक के लेकिन महीं मारूं और चोट लग जाए खाम करें काजल बताओ कि अज़िए गलत आ रहे हैं देखो ओजल सी देखो किई आक कुस्चाने ध्यांसे पढ़ना एक विदार्णे के कितने पर्षेंट अंक मिलते हैं 35 पर्षेंट और कितने अंकों से फिए होता है कि अगर वसको 40 अंउर दें percentage लेग दे, uncle लेग दे क्या वो pass हो जाता नहीं हो जाता clear है दूसरा विधारती उसको कितने percentage मिल रहे लेकिन जितने उसको pass होने के लिए चाहिए थे उससे कितने ज़्यादा ले रहे अगर हम इस सब 35 गटा दे तो ये भी pass होता और ये भी pass होता क्या दोनों बहुत बराबर होती नहीं होती तो इधर जाएंगे 35-60 में से गटाएगा तो कितना बच्चा पच्चिस और ये 40 में 35 जुड़ा तो कितना हो गया 25 की वेलू 75 तो एक की वेलू 3 और 100 की कितना होगी बही वादे कितना आचान कोशन हमें किताब की वातों कराई नह कि पास ही तो कराना हैं बच्चे को तो पास करा दो और जो पास हो जाएगा नोकरी मिल जाएगी आगे बढ़े चले लिखें भी कि अगे अन्डेड एंड फॉर एक इसे बच्चे तुम लोग नालाई को बताओ को शन नहीं कर पारे तो क्या करोगे तुम लोग लोग लिखें इन एग्जामिनेशन देर वर 640 बॉई जो 640 बॉई एक परीक्चा में 640 लड़के एंड 360 गल्स और 360 लड़किया सामिल होती है 640 लड़के और 360 लड़किया सामिल होती है 360 गल्स कोमा लाग रिखना 60% of boys 60% of boys and 80% of girls were successful students 60% लड़के और 80% लड़किया सफल विद्यार्थी की स्रेणिय में आते हैं यहीं सफल होते हैं पास होते हैं 60% लड़के और 80% लड़किया सफल होते हैं फाइंड दा परसंटेज ओफ फैलियर वोज तो ए सफल चात्रों का परतिशत कितना है बता दो गिसाबाश यह जो कोशन छपा हुए बोड पर जिसको दिख रहा है वह आप बच्चे ठीक कर लेंगा जो वीडियो देख रहे हैं यह सफल नहीं है ए सफल का पूछा है फैलियू और इंगलिस में सब लिखा है हिंदी में सफल सब के हो ए सफल कर लेड़ा तुम्हें नहीं कर रहा है वीडियो वाले बत्चों को कर लेड़ा यह ऐसा फल कर लेड़ा भाई वाँ कैसे किया बिलकुल ठीक है कि यह एड़की कुछ नगुछ करें यह तना मुझे पक्का पाता है एक कोशन के बाद कुछ करेंगे दूसरे के बाद नहीं हो हूँ आज हमारा पतलो नहीं आया कोई ऐसा है वालग जिसको नहीं आया समझ में गलत आया हो है बतावे कितने लकड़े थे लकड़े थे 640 और यह लकड़िया 360 लकड़िया थी कितने लड़के पास होते है लड़के कितने पास होते है तीन बार इसलिए पूछ रहा है लड़के साच परसंट पास होते है तो भाईया फेल कितने परसंट होगे तो चीरी सी बात हम लड़कें को 40% को fail करा लेते हैं वो लड़कें कितनी pass होती है तो यहां 80 pass होती तो fail कितनी हो योगी बस आपको 640 का 40% कितना होताई यह निकाल लो कितना होताई 260 360 का 20% निकाल लो कितना होताई इतने बच्चे फेलोते इन दोनों को जोडो जरा कितना हो जाएगा श, attitudes पांस, सत बारा, 328 बच्चे फेलोते और तोटल कितने थे 1000 अजार में से गर 328 फेलोते हैं तो 328 अजार का कितननः बच्चेव नहीं से व्यून्ह लाला बता हो जरा हो कि बोलो बात समझ में आ गई अच्छे से समझ में आ गई है इंटालिजेंट हो गये हम लोग वो गयों तो एक कोशन बता दो फिर कि अंजी सर्चेंदर नाथ कि आस तो कहीं नहीं जाना भाग वुक के किसी बिचाद कुछ नहीं पताते हैं बालक मेरे पास पढ़ता था का इप फैले बोला में कोचिंग और जाता हूं मेरे को जल्दी छोड़ दिया गई दो मेने बात पचाला किसी के स्कूटी भी गूमने जाता है को लेने आता उसको एक गंटे पहले घर ते जो कोचिंग का बान को गूमाने एक सो पाँच लिखिए लिखिए टू स्टूरेंट्स अखमार्ट का शाधने लिखर लिख लिखिए टामच महरे लाब अंजा आविरोरेंट प लिखर लिख देखिए लिखिए लिखिए भी टूत्न पर लिखिए 10 सब्स्क्शोरा ह। 56% His marks was 56% Of the sum of their marks Their marks The marks obtained by them are The marks obtained by them are Doh विजार्थी एक प्रीक्षा में सामिल होते है एक चात्र को दूसरे से नुवंक अधिक मिलते है एक चात्र को दूसरे से नुवंक अधिक मिलते है और उसकि अंक दोनों के अंकों के योग के 56 परतिसत है तो उनका प्राप्त अंक कितना है तो उनका प्राप्त अंक कितना है ये लास्ट ये आयत है ग्जा लास्ट आ त्यल मतलब जो शीज़़ल ल्स बस्का धलाव और यह साई कोिसन बेसिक बडेव में पूचता हो बच्चों वाले कश्ण वोलो यह कोंशें बोट रहां प्राम्य मिर क्लास पांच होते है पांच हरक मतास आवास यहां पे भी आज करांतिया जाएगी नहीं बताया तो तुम लोगों ने नलाई को सेलेक्शन बड़े प्यार से होता है बस थोड़ी सी मैनत ची उसके लिए और यह मैनत अकेले में करनी होती है कोई नहीं कर रहा है तो दुखा सुनाई दे जाएगा ना फोन में लगा लेगा तो सेलेक्शन हो जाएगा यह हाल तुम नहीं होगा देखो दो विजारती एक परिक्षा में सामिल होते है एक सातर को दूसरे से नो अंक अधिक मिलते हैं द्यान से सुनना यानि मैं कहूं मालो मेरे को 25 अंक मिलते हैं तो इसको मेरे से 9 जाधा 34 मिलते होंगे मेरे को 50 मिलते तो इसको मेरे से 9 जादा 59 मिलता हूँ अंतर नो का ही है लेकिन उस विद्यार्थी का जो अंक है पहले वाले विद्यार्थी का वो दोनों के अंकों के योग का कितना परसेंट है यहीं से कोस्टन सो लोगया चार से काटेंगे और चार से काटेंगे तो यहां से वालू प्यादा चलेगी कि पहले वाले व्यक्ति की वैलू कितनी आ गए और दोनों की वैलू कितनी है तो 25 में से 14 गटाएंगे दे कितना जाएगा दूसरे वाले की वैलू 11 कि दोनों तभी 25 आ सकते हैं तो इन दोनों के अंतर वैलू कितना गए पर एक को कितने जादा नंबर है और तीन युनिट की वैलू तो एक की वैलू तीन तो पहले वाले को अंग कितने मिले 14 गुणा 3 और दूसरी वाले को 11 multiply 3 तो 42 और 33 उनकी आंग थे बास समझ में आगे प्रैक्टिकल करके देख सकता तरीका बता रहा हूं बस इसरी तरीके को दिंग आगे में रखके आपको question को उडाना है यहां पर क्या करना साहिल कि विलकों दोस्त मैंने का सतेंदर नाम पाएक लड़का है उसके जितने अंक है जूंके दो एक उसका दोस्ता दोनों की मिलाकी 56 परतिसत मिलते हैं तो मैं पहला सतेंदर लिग लिए सतेंदर उसका दोस्त नीचे लेग लिए 57 परसत का मतलब 14 बटे 25 यानि सतेंदर को 14 मिलते तो दोनों को 25 मिलते हैं तो 25 में से 14 गटाएंगे दूसरी वाले को कितना मिलेगा सतेंदर यह बता है 11 तो दोनों के अंदर कितना गया पे हैं लेकिन question में किजना बोले हैं तो 3 की value सतेंदर को मिला 42 और इसके प्यारे से दोस्त या दोस्ती को मिला 33 कि ऑप्सन नंबर एक इस सवाल का उत्तर मैंने बुला जितने भी type की question हैंगे मैं सारे करा दूंग बस आपको द्यान ही रखना है कि आम लोग पढ़े कितना बस और आप लोग मुझे साहिद बतला गारे किताब भी तो आपकी जंग खागई होंगी दीमक लगई हूं नहीं में किताब खोलती हो गर पे प्राइल तेरे तो खर काम आ जाएंगी लिफाफे बना कि बाकी तो नलाएगा नहीं पढ़ लेक नहीं तो दो तंडव पर तंडव हो रहा ने से वेब सिरीज पर आसे तंडव मत जाएगा घरवालों की नदर में अगर स्लेक्स नहीं हो बातों सब को तंडव के अंदर सब के तहात अभी योगी ने जेल में डलवाने की प्रावदन बढ़ा दिया सब के उपर चले आगे वड़ते वन जीरो चोपे कॉस्चिं लेकिंगे in a test a student got in a test a student got 30% marks 30% 30% 30% marks and fail by 25 marks 5 marks in the same test another student got 40 marks 40 40% marks 40 marks 40% marks secured 25% marks secured 25% marks more than the more than the essential minimum passing marks essential minimum passing marks find the maximum passing marks for the test work एक प्रिक्ष्ष्ण में एक चात्र को 30% अंक पराप्त होते हैं और वे 25 अंकों से एसाफल हो जाता है 25 अंकों से एसाफल हो जाता है उसी परिक्ष्ण में दूसरे चात्र को 40 पर तिस तंक पराप्त होते हैं और उसे उतीन अंक से 25 पर तिस अंक मिलते हैं तो परिक्ष्ण में अधिक्तम उतीन अंक कितने थे ये कोशनन नया जिस ने बता दिया उसको मेरी तब से 20 वाली चोलेटे नाम अधिक्तम मंग कितने थे बाई वा सावाज गलत आ रहा सावाज गलत आ रहा है पॉइंट में गलत आ रहा है अपलत आ रहा है पॉइंट में आ प्याए पॉइंट में आ रहाए और रहा है बाए है पॉइंट में लाए है ये रहा है बाइवा गलत आ रहा है सावाश बाइवा डाइवाय 17 प्रखेवा-इवाइवार झाल बटाओ बे देखो इसका एक ही तरीका है फाइफ स्टार बना लोगे कोस्टन के उपर और शिर्फ एक ही तरीका है दूसरा तरीका कोई भी वेरिफाई नहीं होगा इस पर कभी आप सोचो दिमाग लगाने के लिए बिल्कुल नहीं लगेगा मैंने इसलिए फाइफ तर बनाए यह कोस्टन एक बार आया सिर्फ अभी मेंस में अभी आने वाले टेम में बार बार पूछा जा सकते है सते अंदर पढ़ सावाज मेरे शेर नहीं लिखा है सबसे पहले आप लिख लो मैक्सिमम् माक्स मैक्सिमममममक्स माले स्टूड्यन को मिले है आपकी एकस कंदर मिले और एक स्टूड्यन को क्या मिले है करेंगे एक इस की वार्ट यहन ai है यह होता है कर जाता है पत्था फास ग्ल at प्सक्राइप ऊंप कर दो इसको तो तो अ मीं ऑगे सबस्क्राइब की और गुटत ऑनर Campus Rules की आफ़ संब्सक्राइब उसको 40% अंक मिलती है नहीं 40x बटे so minimum required कितने थे इतने थे इस से कितने परशंट ज्यादा लेता है तो इस minimum required से 25% ज्यादा लेता है अगर हमे minimum required से 25% गटा दे तो ये भी क्या होता minimum required से 25 प्रशंट जागा 25 प्रशंट गटा देंगे रिक्वाइड मार्स तो यह भी क्या होता है पास होता है बास समझ में आ गई अरे बोलो बस इस दोनों पास्सिंग पास्सिंग दोनों को बराबर करतो तो पहला बराबर कितना लिखना है इमरी बच्चे देखो तीस एकसष बते प्लस पच्छेश बराबर लिखना है 25 प्रक्याटेंगे 4 बार तो माइनस 25 बटे 4 किलियर यहां तक बात अब यहां से भी काड़ दो एक 0 से काड़ सकते हो सभी x x को एक सेड दिया हो यह 3x बटे 10 इधर लियाएंगे तो कितना आएगा 4x बटे और यह इधर आएगा प्लस होके 40 और यह इधर जाएगा तो माइनस हो जाएगा माइनस 25 बटे 4 यही होगा अब बटा देख दिख रहा है यहां तक L से मिलेंगे तो कितना आएगा बटा 40 कितना आएगा L से दस से करेंगे 4 चार चार ते 12x 10 से करेंगे 4 चार चुक 16x 40 से 40 काटिंगे कितना आएग्स 3x यह हैल से हम आएगा 4 25 होके 100 माइनस 25 यहां लिखते हैं हम देखो 16 माइनस के 12 और 3 15 तो 16 में से 15 देगा तो माइनस का x वटे बराबर माइनस का 125 वटे 4 माइनस से 4 से तो टॉक्टल अधिकतम मार्क्स कितना आएगा यह तो अधिकतम आया है पूछा क्या कोश्चन में पूछा क्या पासिंग मार्क्स इतने थे यहां value put कर दो, x की 1250, 30, यह passing marks आ जाएगे, plus 25, तो 1020, 125 गुना 3, 35 में 25 उड़ोगे तो, तो minimum passing marks इतने हैं, यही एक तरीका है, कोई और तरीका दिमागे में नहीं है, क्योंकि इसने दोनों percentage जाली, मैं चाहता दिस question को skip भी कर सकता था, बाहर करते भी हैं, लेकिन यहां आपको कराना जरूरी था, question पूरा पढ़ते दिमाग में पूरा fit बढ़ा दूगा, आराम राम से समझने हैं तो, पढ़ सावाज, in a test, a student got 30% marks, and failed by 25 marks, percentage नहीं हो marks से जानक, अगर 30% मिलते हैं पच्ची से फैल तो, पच्ची सोर देते हैं तो पास हो जाता है, आगे बोला, another candidate था, उसको 40% नमबर मिलते हैं, टोट लगा, लेकिन जितना पासिंग के लिए मिलता है, उससे 25% जादा मिलते हैं, तो उसका 25% गटा देते हैं, ये भी क्या होता है, पास होता है, बस यहां से गटा के, ये भी पास, ये भी पास, दोनों की वेल्लू कोल कर दिया, यहां से X की वेल्लू आगे, 1250 हो यहां पूट कर दे, minimum marks आदा, अगर अधिक्तम पूश्ता तो answer, बाइवा, बड़ा प्यारा लड़का तो ते यार, इतने प्यारा लड़के मुझे मिलते नहीं कहीं भी, क्यों नहीं मिलते हैं, पता नहीं, हैंसाई, क्यों नहीं मिलते हैं ऐसे बच्चे, हम बस्कपन में पढ़ते थे जम छोटे थे जब वो एक बोतल आती थी कांच की उसके डखकन में छेद करके उसमें बत्ती निकाल गे मिट्टी का तेले बढ़ लेते थे दूसमें और वहां से पढ़ते थे उस बोतल के समझ रहो तो इतने इंटेलिजन बच्चे तब भी नहीं होते थे और अब तो लाइट की रोशनी में पढ़ते हैं वह एक लैंप आता था हमारे गरह में लैंप होता था रात में उसको रोशनी जला दी जाती तो पढ़ा जाता था और एक गैस स्लिंडर आता था हांडा बोलत तब भी नहीं उते तरह इंटेलिजन बच्चे तो आज जादा इंटेलिजन बच्चे आज के बच्चों मुकावला ही नहीं कहीं पे भी नहीं है ना देखा रहा ये भी कहा रहा इंटेलिजन चल्द 107 के बाद हाँ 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 मैस से बिल्कुल नहीं खबराने गवराओ तो टोपी यहीं खता मागला शुरू है लिखे 107 दोजार सत्रा सीजल में से मैं आया था है एस्टूडेंट गौट ट्वंटी टू मांक्स अस्तुंट गौट ट्वंटी टूंट टूमक्स मॉर इं फ्रेंट विंट ट्वंटी टूंट 25 मॉओ ट्वंट ट्वंट्ट टूंट्ट गौट उन्टेंडेंट than what she got in German, than what she got in German, her German marks are 28% of the sum of her French, 28% sum of her French and German, ऐसे लिखना, एक लाइन को ऐसे लिखना, her German marks are 28% of sum of her French and German marks, दिख्लिया लाइन सही से, फिर शे रिपीट कर रहा हूँ, her German marks are 28% of sum of her French and German marks, what are her French marks? what are her French marks? एक विद्यार्थी फ्रेंच में जर्मन से 22 अंग अधिक प्राप्त करता है, एक विद्यार्थी फ्रेंच में जर्मन से 22 अंग अधिक प्राप्त करता है, यदि उसके जर्मन में प्राप्त अंग, यदि उसके जर्मन में प्राप्त अंग, यदि उसके जर्मन में प्राप्त अंग, फ्रेंच और जर्मन में प्राप्त अंगों का, यदि उसके जर्मन में प्राप्त अंग, फ्रेंच और जर्मन में प्राप्त अंगों का, फ्रेंच और जर्मन में प्रापतंकों का 28 परतिसद है तो बताओ उसने फ्रेंच में कितने मार्क्स लिये तो बताओ उसने फ्रेंच में कितने मार्क्स लिये बेलकु 36 आएगा 36 होगा अच्छा थर्टीशिक होगा तुछ तीसो थर्टीशिक में अंतर बता रहें इंग्लीज मिनम के बच्छा अच्छ गुस्सा नहीं गुस्सा गुस्सान आ जाए गार बच्छों वाले कोश्ण नहीं इतना गुस्स ठीक नहीं है एक को सुनों फिर आपके इलेक्शन करवाई जाएंगे आपे अभी वोट होएंगे वोट एक टाइप वोट और करा दें फिर आप फिर आप जाके जाओ किताब मारो अगला टोपिक जो आपको पढ़ना हो वो बता देना पढ़नी है कि time and speed पढ़ना है कि distance पढ़ना है कि profit loss पढ़ना है कि CISI पढ़ना है कि ratio पढ़ना है कि mixture allocation पढ़ना है क्या पढ़ना है what do you want to do ठीक है height and distance पढ़ना है तरुनों मैटरी पढ़नी है जो भी पढ़ना वह टैवर कि दोनों एडवांस लाएं अच्छा बता एक सो साथ है कि आगे आगी तिरा बहुत बढ़िए अगली साल नोट करेंगा अभी 2022 में भी मुरू मुरी क्या हुए हमारी जर्मन से 20 अधिक परात्ता है और प्रेंसे जर्मन से 22 अ अधिक परात्ता या इडि जर्मन जर्मन में प्राप्तंग फ्रेंच और जर्मन में प्राप्तंक के 28 प्रद कितना घटिया खोशन मुझे जहां है फॉशन distingu मजा आता चार से काटो गया रच्ञाश्स अर पेक्षेज्न समझे संत कितना है कीमलिश गर यूनिट की वेलू कितनी है तो एक यूनिट की वेलू किसका पूछा है तो फ्रेंच में 18 नंबर थे तो 18 गुना दो इतना असान असान सोच्छन भी अगर आए मेंज में आता है तो फिर तो प्री के तो उकात ही क्या है कुछ नहीं है कि लेकिन किताब में इसनी कोच्छन होगा बनाओ तो यह कोचन ऐसे दिखेंगी पता नहीं कितना बड़ा है कितना बड़ा है कितना बड़ा है किया है कैसा है कि अइधा अब इस बताई वही नेक्स कोश्चन लास कोश्चन माक्स वाले का फिरम चलेंगे आपकी एलेक्शन में इंदी में बोलते हैं 108 इंग्लिस ये बोलते हैं 108 लिखे इन अगसिंट्प इन एक्सक्शन आपते हैं 102 इंदी में इंदी खर दीमा रिंः नेस्ट्प इन इंद्ट्रविश्च वावि अंपते हैं Number of students of the appeared from school X is 80% In school Y the number of students appeared is 25% more than students 25% more than student appeared from school X appeared from school X and the number of students qualified from school Y is 40% more than students qualified from school X What is the percentage of students qualified to the number of students to the number of students appeared from school Y From school Y इन्दी वाले एक प्रिक्सा के एक प्रिक्सा में इस्कूल X के पास्वे छात्र इस्कूल X के पास्वे छात्र इस्कूल X के पास्वे छात्र इस्कूल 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 जाद है वे स्कूल वाई के पाश्वे चात्र वे स्कूल वाई के पाश्वे चात्र स्कूल एक्स के पाश्वे चात्रों से चालिस परशिशत अधिक है स्कूल एक्स के पाश्वे चात्रों से चालिस परशिशत अधिक है तो स्कूल y के पास्वेशविशात्र तो स्कूल y के क्ल प्रिक्षियार्थि mendigo कितना प्रतिसाता है इस्कूल वाई के पाचवेचातर इस्कूल वाई के य तो बताईए आधा फिर वाई के लिखना है इस्कूल वाई के कुल प्रेक्षार्थ हुआ कितना परतिशत है ओस्टन भी लिख ले 90.5% 90% 89.6% 89% अब मुझे समझ में आती है कि ऐसे-ऐसे कोश्चन एगजम देता क्यों है इतना गटिया-गटिया कोश्चन भी क्या मतलब उसका क्या बनता है ऐसे कोश्चन देने से अरुन कुमार सिंग साइकलोजी के फेमस राइटर छोटा विमका कालिया नहीं आयाज हमारा विकास और नहीं टुन्टुन मोशी के लड़ी की आई guru अलोजी ऑनों गगेने सव्दुन रह fuckin वह यह वह बनムद्टुन है लग विकाग झार हमारा विकासाण मोशी है विकासा हमारा विकागा यह और मुश्षमें पार विकासॉत्र झागें झागेे साइकलोईर और मुश्ष त झागें लएट के ल tar हैं कि देखो बता दें इतना लेंटी कोश्चन नहीं है अरुन पढ़ सावास मेरे सेर देखो यह तो कुल एक्स के पास्व चात्र भॉल प्रिक्षार्थी पहले तो टॉटल सुडेंट लिख लो आ पर और दूसरी बात बोले पास्वे पास्टूट्स मेंज पासफीन सो थे तो 5 कितने होंगा सो सी पर części कि परसंट कितना होगा एक्सके स्कूल टॉतल स्जूडेंग से तो का पासी का पॉठीज परसन्ट ज्यादा प्चीस परसन्ट हुए जादा एन्थ टीस जादा कि ट्रौ्ग R. फ Amadeem आगे पूछा क्या है स्कूल वाई के इंदर कितने पास हुए पास हुए चात्र कुल चात्र कितने हैं का कितना परसेंट है 25 से गाटा एक सो बारा चार सो और तालीस वटे पास का मतलब 89.6 अब बतो क्या था इस कोश्चन में सारा डाटा कोश्चन में दे रखा इतना लेंटी कोश्चन बता वरे तो मुश्को पता इसमें कुछ था इस कोश्चन में लेकिन किताब से पढ़ोगे तो इसमें बहुत कुछ था बहुत कुछ है और बहुत कुछ रहेगा अज हम चलते अपने लास पढ़ाओ पर और हमारा लास पढ़ाओ है वो इलेक्शन तो आईए वोट डलवाते हैं जो आप डिसाइड करने किताब में निसान लगाएं सर यह पढ़ा दो वहीं पढ़ाएंगे ठीक आके सुप्चाब कान में बता दे ने पढ़ाना तो मुझे यह असी का चालिस पढ़ा एलला है लला असी का चालिस परतीसत लला है देख दस पंदर इंच उट्टी पर सब भूल गया मेरे साथ एक लड़ी की तीसरी ग्लास में पढ़ती दिमाज भी उसका नाम पता घर का नाम पिता जीन आज भी जानता हूं बस फरक यह था पहले मुझे दोस बुलाती दें उसकी साथ उसके बच्चे मामा बुलाती है फरक इतना ही है बस आगे बढ़ते हैं 109 पर चलते हैं चले हैं यह बूली बता इतने जल्दी तो यहीं तो मैंत का मतलब अगर मैंत को आपने एक महीनी